नमस्कार नाकपूर हल्चल में आपका स्वागत है तो आई ये नजर डालते हैं नाकपूर की विविध हल्चल पर राज्य में आगाडी सरकार के चले जाने के बाद अब नए मुख्यमंत्री के रूप में देविंद्र फणनवीस के हाथो फिर से एक बार राज्य की कमान आने वाली है राज्य में हुई इस उठा पठग को लेकर भले ही आरोप प्रत्यारोप चल रहे हो लेकिन फणनवीस के मुख्यमंत्री बनने से सिटी के अच्छे दिन आने की आशा सभी स्तर पर जताई जा रही है जानकारो के अनुसार राज्य में भाजपा की सक्ता के दोरान सिटी के विकास के लिए निधी की कभी कमी नहीं रही न केवल मनपा बलकी विधायकों के माध्यम से भी सीटों को अन्य की तुलना में अधिक निधी प्राप्त हुई इसके अलावा फंडविस के कारेकाल में ही डीपीसी की निधी में भी धारी इजापा दिया गया था जिसके चलते विधायकों के माध्यम से सिटी के हर हिस्से का विकास हो पया था अब विकास का वही सिलसला पुनशरो होने की उमेद जताए जा रही है जानकारों के अनुसार देविंद्र के मुख्य मंत्री काल में ही सिटी में सिमेंट रोड की नई योजना शुरू की गई थी उनमें फॉर्मूले के अनुसार ही मनपा, नाकपुर सुधार प्रण्यास और राज्य सरकार से मिले अनुदान के आधार पर सिटी के कोने कोने में सिमेंट रोट का जाल फैलाया गया मनपा, आयुक तेवन प्रशासक रादाकृष्णन बी के निर्देशों के अनुसार प्रवरतन विभाग की और से शहर के सभी दस जोन में भले ही अतिक्रमन उनमूलन का कड़ा अभ्यान शुरू किया गया हो लेकिन इसके लिए बनाएं गए जोन के दस्ते संसाधनों की कमी के चलते असारदार साबित नहीं हो पा रहे है यदि कारण है कि कुछ जोन में तो कड़ी कारवाई हो रही है लेकिन कुछ जोन में कारवाई के नाम पर लीपा पोती की जारी है इसका अंदादा इस बात से भी लगाया जा सकता है कि बुदवार को धरमपेट जोन में धरमपेट जोन कार्याले के ठीक पीछे स्थित गोकिल फेट बाजार और रामनगर चौक स्थित हनुमान मंदिर के पास कारवाई की गई हनुमान नगर मंदिर के पास फूलों की छोटी दुकानों को तोडने के बाद बुल्डोजर थंडा हो गया उनलेक निया है कि आसी नगर जोन में कामठी रोट पर स्थित आमबेट कर अस्पताल के ठीक सामने सोफा बाजार है बुद्वार को कारवाई के दौरान आसी नगर जोन से निकल रहे दस्ते की इन सोफा बाजार के दुकानदारों को पहले ही भनक चल चुकी थी सुबह 11 बजे के करीब जिस समय दस्ता यहां से गुजरा पुरा सोफा बाजार का सामान पुटपाथों से गायब था महराष्ट सरकार के अस्तिप्रो पर आयस संकट के लिए पार्टी के बड़े निता एक नाच्छिंदे के जिम्मदार बताते हुए सैक्डो शिवसेनिकों ने गुद्वार को सीता बड़ी में उग्र विरोध प्रदर्शन किया शिवसेना संपर्ग प्रमुक विधायक दुशन चतुरवेदी के मार्दशन में हुए प्रदर्शन में शिवसेनिकों ने हर हाल में मुख्य मंत्री उदव ठाकरे के समर्थन में रहने की बात कही वही उदेपुर में दर्जी का नहीं अलाल गुर्जर के इन रुशन सहत्या के विरोध में भी नाराजगी चताई गई जासिराणी चौक से वेराइटी चौक तक पैदल मार्श निकाला गया शहर प्रमुख नीती इंतिवारी ने कहा कि अंजाम चाहे जो भी हो उदव ठाकरे के नेतरत्व में युवा आदित्य ठाकरे का चहरा लेकर शिवसेना दोगुनी ताकत से भविश्य में उतर गी सभी बाग्यों के राजनेतिक अस्तित्व का समापन होगा शिवसेनिक और महराज्य की जनता उने उनके घर का रास्ता दिखाएगी सकता में रहने या ना रहने से शिवसेना को कोई फरक नहीं पड़ता इससे पहले राज ठाकरे राने भुजबल जैसे नेताओं ने भी प बदनाम कर दी है शैक्षणिक सत्र की शुरुबात के साथ ही स्कूलों में रौनक लोटाई बच्चों के चहरे पर खुशे साफ दिखाई दी नया यूनिफॉर्म नया बैक टिफिन और नई किताबों ने छात्र का उत्सा बढ़ा दिया एक और जहां शिक्षक स्वागत के के साथ जम कर मौज मस्ती भी की पिछले दो वर्षों में कोरुना महामारी के कारण अन्यमित स्कूल ने छात्रों का रूटीन बिगार दिया था ओनलाइन ग्लासेश चलती रही लेकिन इससे छात्र खुश नहीं थे अन्या कोई विकल्प नहीं होने के कारण जैसे तैसे सत करने पड़ गया ने सत्र के लिए शिक्षा विभाग ने भी तयारी की थी पहला दिन प्रविशोत सव के रूप में मनाये गया शहर के सभी सरकारी और अनुदानित स्कूल शुरू हो गए थे वही जिला परिशत के सभी 1518 प्राथमिक विद्यालयों में प्रवे समारों मना शिक्षा उपनिदेशक वैशाली जामदार शिक्षा अधिकारी प्राथमिक रोहिणी कुम्भार उपस्थित थे ग्राम सेवत सहकारी पतसंस्था कार्यालय में संपन्न हुए इस चुनाव के सफल संचालन में चुनाव निर्णै अधिकारी उत्तम जेंगोंदे निरिक्षक आशिश भागवत प्रविन खोंडे चान कुरेशी राज्यमाह सचिव प्रशान जामोदे जिला संगठन पताद पतिकारी सुभाष धारपूरे वहरी लोहे का महत्वपूर्ण सहयोग रहा चुनाव संपन्न होने के बाद नागपूर जिला कारेकारणी सभिति की भी गोश्टा की गई कारेकारणी समिते में विश्णू पोट भरे अध्यक्ष, हरी लोहे कार्या ध्यक्ष, सुनिल इचे उपाध्यक्ष, सुनिता पाटिल महिला उपाध्यक्ष, उदै चांदुरकर सरचिटनेस, सचिन खोडे कोशा ध्यक्ष, सुरेश कोडापे संगठक, करुणा महले महिला स तातोबाग कुंड सलहाकार वसंद गोखे प्रचार समुख नारायन कुंभलकर जीवन को ले सुनिल जोशी मनोज गोटे सुश्मा मोरे राज्य कैंसिलर का चैन क्या गया है नवनियुक्त अध्यक्ष विश्णुपोट भरे ग्राम पंचायत धापेवाडा में कार्यरत है इश्रावत और जीले के सभी सचिवों ने अभिनंदन किया है राज्य के समान विकास के उद्देश्य से विदर्ब, मराठवाडा और महाराश्य के बचे अन्यक्षेत्रों के लिए प्रादेशिक विकास मंडलों की स्थापना की गई थी गद कुछ वर्षों से प्रादेशिक विकास मंडलों के पुनर गठन का मसला अटका हुआ था बुद्वार को हुई कैबिनेट की बैठक में पुनर गठन पर मुहर लगाई जाने के बाद अब अन्य मंडलों के साथ ही विदर्ब के विकास के लिए महत्वपूर्ण विदर्ब वैधानिक विकास मंडल के पुनर जिवित होने की संभावना बलवती हुई है बताया जाता है कि गद तीन वर्षों से पुनर गठन का मसला अटका हुआ था बताया जाता है कि मंडल की समय अवधी 30 अप्रेल 2020 को ही खत्म हो चुकी थी समय खत्म होने से इसका कारेकाल बढ़ाया जाना चाहिए था किन्तु 27 अप्रेल 2020 को हुई कैबिनेट की बैठक से इसे मंजुरी नहीं मिल सकी जिसे लेकर महाविकास अगडी की सरकार को कट घरे में भी खड़ा किया जाता रहा है राज्य में चल रही राजनितिक उठापठक के बीच मंत्री मंडल द्वारा लिए गए फैसले से अब विधर्ब के विकास को गती मिलने की आशा जताई जा रही है उलेकन यह है कि 27 अप्रेल 2020 को हुई कैबिनेट की बैठक में पालक मंत्री नितिन राउत ने विधर्ब वैधाने की कास मंडल का कारेकाल बढ़ाने की पूर जोर मांग की थी पहु प्रतिक्षित रेल यात्री सुविधा यानि जनरल टिकेट अब हर ट्रेन के लिए मिल सकीगी 28 जून की राद 12 बजे से ये सुविधा यात्रियों के लिए उपलप्त कराई गई इससे विशेश तोर पर हर दिन एक जोटा सफर करने वाले आम यात्रियों को बड़ी रहत मिलेगी उलेकनिया है कि मार्च 2020 में देश्वयापी लॉकडाउन के बाद दोबारा शुरू हुई यात्री रेल सेवा में जनरल टिकेट को भी आरक्षी च्रेनी में डाल दिया गया था इससे आम यात्रियों को जनरल क्लास में सफर करनी के लिए रिजर्वेशन करना पड़ा था हाला कि रेल्वे ने 1 मई 2022 से दोबारा जनरल टिकेट बिकरी शुरू करने की घूषना की थी लेकिन 120 दिनों वाली आरक्षन निया मावली के चलते ततकाल प्रभाव से ये सुविधा यात्रियों को नहीं दी जा सके ट्रेनों में एडवांस रिजर्वेशन पिरियेड 120 दिनों का होता है ऐसे में ट्रेन रद हुए बिना किसी भी यात्री का अरक्षिट टिकेट रद नहीं किया जा सकता चुकि यात्री 1 मई से पहले ही जनरल क्लास यानि सेकंड सिटर में सीटे बुक करवा चुके थे ऐसे में निर्धारी ट्रेनों में सभी आरक्षिट सेकंड सिटर कोटा समाप थोए बिना जनरल टिकेट बिकरी शुरू नहीं की जा सकती थी लेकिन अब ट्रेनों में आरक्षिट सी टेकर अमवार समाप थोने के बाद उन गाडियों के लिए टिक्टे उपलब धोने लगी केंद्रिय वन परियावरण और जलवायू परिवर्तन मंत्राले द्वारा जारी अधिसुचना के अनुसार एक जुलाई से नाकपूर में सिंगल यूज प्लास्टिक पर प्रतिबंद लगा दिया जाएगा प्रतिबंदी प्लास्टिक को लेकर बुद्वार को शहर के व्यापारियों ने नाकपूर महानगर पालिका के अपर आयुक्त राम चोशी शे नुराकात की और इस सम्मन में शंकाओ को लेकर उसका समाधान पूछा व्यापारियों से चर्चा के दोरान मनपा आयुक के बैठक कक्ष में मुख्या भियानता प्रदीद खवले उपायुक्त तथा घंकचरा व्यवस्थापन संचालक डॉक्टर गजिन्र महले उपद्रव खोजी दल प्रमुक विरसेन तामबे महाराश्ट्र प्रदुशन नि जोशी ने बताया कि केंद्रिय परियावरण बनव जलवायू परिवर्तन मंत्राले ने 12 अगस 2021 को जो अधी सुचना चारी की है उसमें सिंगल यूस प्लास्टिक साहित्य की निर्मिती, आयात, संग्रहन, वितरन, विक्री और इस्तमाल पर 1 जुलाई 2022 से पुर्ण प्रति पर इसे किया है। सबसे पहले नन्ने चातरों के हाथों आयुक्त और उपस्तित गणमान ने व्यक्तियों ने कुश्पगुच दे कर स्वागत किया। की मांग को देखते हुए, पिछले साल नाकपुर महानगर पालिका के माध्यम से स्कूल का उद्गाटन किया गया था। यह उपकरम मनपादवारा अकंशा फाउंडेशन के सहयोग से लागू किया जा रहा है। इससे मुफ्त गुणवत्ता पूर्ण शिक्षा का सपना साकार हुआ है। नाकपुर महानगर पालिका अक्षेतर के टिका करण के इंद्रों पर प्रती दिन टिका करण किया जा रहा है। इसलिए मनपा के सभी टिका करण के इंद्रों पर आज केवल कोवैक्सिं का टिका उपलबध होगá। टिका दोपहर दो बज़े तक दिया जाएगा। टिका करण के लिए पंजी करण ओनलाइन और ओफलाइन दोनों पद्धतियों से गया जा सकता है। साथ ही निगम के स्वास्त विभाग की और से टिका करण के लिए जाते समय एक पंजी कुरूत मोबाइल फोन और पहचान पत्रस साथ में रखने की अपिल की गई है। केंद्रिय मंत्री नितिन गड़करी के प्रयासों से मध्यप्रदेश सरकार ने नागदवार तीर्थ यात्रियों के लिए नागदवार यात्रा की अवधी बढ़ा दी है। की बढ़ाई जाने की जानकारी भी है। की तिन गड़करी द्वारा मुख्य मंत्री शिवराज सिंग चोहान और जिला कलेक्टर नेरज कुमार सिंग को लिखे पत्र के बाद अब ये यात्रा 23 जुलाई से बढ़कर 3 अगस्त कर दी गई है। बिजली बिल का बकाया वसुलने गए कर्मचारियों पर हमले के आरोपियों के खिलाब कड़ी कारवाई करने के लिए महावितरन के प्रयास निरंतर जारी है। जिन कर्मचारियों के साथ मारपिट हुई है उनसे भेट कर प्रादेशिक संचालक सुहास रंगारी वह मुख्य अभियंता दिलिप दोड़के ने इस मामले में महावितरन का प्रबंदन पूर्ण रूप से उनके साथ होने का विश्वास दिलाया। सुभार नगर शाखा कार्याले के वरिष्ट तंतरग्य, प्रबिण हनवंते वप्रधान तंतरग्य कुमारी आरती आडे मंगलवार को बिजली उपभोगता शमशिर खान पठान की और बकाया 16,402 रुपे बिजली बिल वसूल के लिए गए थे। सुभार शिक्षन एवं महिला ग्रामिन विकास बहुत देश्य संस्था द्वारा संचाली सेंट्रल इंडिया जुनियर कॉलेज में मेधावी चात्रों का सतकार किया गया। मेधावी चात्रों का सतकार मान्यवरों के हाथो ट्रॉफी तथा प्रमान पत्र दे कर किया गया। सेंट्रल इंडिया ग्रूप ऑफ इंस्टिउशन के मेधावी चात्रों को भी सम्मानिक किया गया। नूरुल हसन अपने महनत और काम्याभी के अनुभव चात्रों के साथ साजा किये। परिस्थितियों का सामना कर किस प्रकार सखलता प्राप्त की जाती है। इसके बारे में चर्चा करते हुए मेधावी चात्रों को सफलता के लिए बढ़ाई दी। अतुल कोटेचा ने चात्रों को बढ़ाई देते हुए उन्हें समर्पन एवं अनुशासन की रहा पर चलने की सला दी और उनके उजवल भविश्य के लिए शुपकाम नाई दी। अंतराश्रे हिंदू परिशत के स्थापना दीन के अउसर पर 24 जून से 3 जुलाई 2022 तक सब्ता भर विदुकारे करम आई जित के जा रहे हैं। इसी कडी में 28 जून को AHP के प्रांत प्रभारी एवं माई ग्रूप के CMD मोतिलाल चौधरी के जनमदीन के उपलक्ष पर परियावरन रक्षा हे तू रुक्षारोपन अभियान, शारीरिक रक्षा हे तू हिल्ट चेकप कैम, आखों की रक्षा हे तू आई चेकप कैम, प्र प्रकाश बगेले, यजिंद्रठाकुर, प्रसाद कठीकर, गोविंदा शेटी, संतोष श्रिवास्तव, हरीश कंगाली आदिमान्य वर उपस्थित्थी, बुद्वार को सिंदी समाज का पावन पर्व खामला में खुम श्रद्दा भक्ती और हर्शोलास के साथ मनाया गया, इस खुम पर्व पर सिंदी समाज के घर-घर में विविदप्रकार के स्वादिश व्यंचन बने, ग्रह अर्पित कर देवताओं से सर्वत सुख शांती, घर-परिवार में सुख शांती बना रहे, नदी तालाब जल से भरे रहे, बुद्वर्गों का आशिरवात बना रहे, यही अर्दास की गई, लोगों ने भगवान के आरादना करते हुए नमन किया, दक्षिनपूर्व मध्य रेलवे नाकपूर मंडल की राजभाषा कारवान नयन समीती की वर्ष 2022 की जुथिय बैठक का आयोजन किया गया, मंडल रेल प्रबंदक मनिंदर उपल के अध्यशता में यह बैठक आयोजित की गई, इस बैठक में अपर मुख्य राजभाषा आ अधिकारी गौतम श्रिवास्तव द्वारा किया गया, इस बैठक में 31 मार्च को सप्ताह तिमाही अवधी की राजभाषा प्रगती से संबन्द विभिन नमतों पर चर्चा एवं समिक्षा की गई, पैठक के प्रारम में एके सुर्यवंशी ने बैठक में उपस्तित समीती के अध्यक्ष एवं सभी सदस्यों का हर्दिक स्वागत किया, उन्होंने अपने वक्तव्य में बताया कि नाकपुर मंडल को राजभाषा के उस्कृष्ट प्रयोग प्रसार एवं अनुपालन हेतु बच 2021-22 के लिए महा प्रबंदक द्वारा राजभाषा दक्षता मंडल रेल उपयोग करता सलहकार समीती की 158 वी एवं वर्ष 2022-22 की गठित समीती के प्रथम बैठक का आयोजन किया गया, इस बैठक में डॉक्टर कुष जुन जुन वाला, राम अवतार तोतला, पीउश तिवारी, सितारा महाते, प्रदीव बजाज, बुजभूशन शु मंडल रेल उपयोग करता सलहकार समीती की बैठक में उपस्थि सभी सदस्यों का स्वागत किया, मंडल रेल उपयोग करता सलहकार समीती के सदस्यों द्वारा दिये गए बहुमुल्य सुझाओ, महत्वपुर्ण साबित हुए है, और रेल उपयोग करता के लिए अधिक सु पुर्व को पश्चिन तथा उत्तर को दक्षिन से चोड़ता है नाकपूर मंडल ना केवल यातायाद बलकि आई अर्जन में भी मध्यरेल ने हमेशा अग्रेसर रहा है हालहे में मध्यरेल नाकपूर मंडल रेल उपभूकता सलहकार समिती के बैठक संपन्न हुई 158 वी बैठक में समिती सदस्य बनने हेतू बुजबूशन शुकला के नाम को सर्वसम्मती से स्विकार क्या गया मंडल रेल प्रबंदक रीचा खरे अपर मंडल प्रबंदक जैसिंग वरिष्ट मंडल वानीज़ प्रबंदक प्रुशनकान पाटे मंडल वानीज़ प्रबंदक विजय थूल सहित मंडल के सभी वरिष्ट अधिकारी एवं समिती के सदस्य डॉक्टर कुष डुनजुनवा रामवतार तोतला, प्यूश्तिवारी, एसार महाते, प्रदीब बजाज, लिलाधर मडावी, डॉक्टर कफिल चंद्रायन, सुरेश भर्डे, एड्वोकेट सतिंद्र थाकुर, मिलिन देश पांडे, दीपक सलूजा, आदीने कुश्प गुच्छ देकर एवं मिठाई खिला कर शुकला को शुपकामनाई दी, जी एस्टिव कोईले के बढ़ते मुल्यों के कारण अखिल भारतिय इट वर टाइल्स, निर्माता महासंग के आवहाम पर इट भट्टा, संचालकों ने इट भट्टा व्यवसाय चलाने में और समर्थता जताई है, और आगामी वश इट भट्टा के अध्यक्ष गजिंद्र चौक से सचिव सुशिल्स शर्मा, अकोला ब्रिक्स निर्माता संक्या अध्यक्ष कपाड़े ने भी अगामी वर्ष में इट भट्टे बंद रखने का आवहन किया है, देश के कई राज्यों में सरकार की अव्यवहारिक परियाव इट भट्टा के नियमित संचालन में बाधा उत्पन्न होती है, परियावर्णियस पष्ट निती बना कर इसका समाधान क्या जाना चाहिए, उतर प्रदेश, बिहार और बंगाल जैसे कुछ राज्यों में इट भट्टे के संचालन के लिए मिट्टी के खनन में स्वच्छ प्रमान पत्र की आवश्चक्ता में छूट दी गई है, इट की विक्री पर GST की दर पिछले के मुकाबले एक प्रतिशत से बढ़ा कर 6 प्रतिशत और 5 प्रतिशत से बढ़ा कर 12 प्रतिशत कर दिया गया है यातयाद पुलीस ने मोटर वाहन अधिनियम के विबिन धाराओ के अंतरगत कुल मिला कर 3,328 वाहन चालकों पर कारवाई की और उनसे कुल मिला कर 2,84,000 रुपे का जुर्माना वसुला इसके अलावा जुआ अधिनियम के अंतरगत 2 मामलों में 2 आरुपियों को गिरफ्तार किया गया और उनसे 5,000 रुपे का सामान जब्त किया गया है उपरोट सभी ओपरेशन संयुक्त रूप से नागपुर सिटिग पुलीस द्वारा किये गये थे ट्राफिक विभाग ने यह आवान किया है कि नागरिक वाहन चलाते समय वाहन से संबंधित सभी दस्तावेज अपने पास रखे तो नागपुर हलचल में आज इतना ही आप से कल फिर मुलाकात होगी तब तक देखते रहिए वीके वीडियोस नमस्कार